सो गाइस, जैसा कि देख सकते हैं ये मेरे वेबसाइट पे लास्ट थ्री मंथ का Traffic है और अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं डिस्कवर से मेरे को कितना Traffic मिल रहा है तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। देख सकते हैं गाइस, डिस्कवर से लास्ट थ्री मंथ में मेरे पे कितने वेबसाइट पे क्लिक्स आए हैं, कितने इंप्रेशन हुए हैं, सीटीआर कितना है, सारी चीज़ें आप लोग खुद देख सकते हैं गाइस। और अगर आप लोगों को भी कुछ इस तरीके का Traffic चाहिए अपने वेबसाइट्स पे, सो आप लोग पूरा वीडियो ये देखिएगा, क्योंकि ऐसे टिप्स मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जो कि आप लोगों को डिस्कवर से Traffic दिलाने में बहुत मदद करेंगे। सो हेलो गाइज, आप देख रहे हैं Ft Thoughts, मेरा नाम है रवि कुमार। एंड गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं गाइज कैसे आप लोग अपने वेबसाइट पे Google Discover के थ्रू बहुत ही अच्छा खासा Traffic ला सकते हैं गाइज। और गाइज बहुत ही अच्छे खासे Traffic से मेरा मतलब है मिलियंस में आप लोग Traffic ला सकते हैं, क्योंकि Google Discover गाइज एक ऐसा platform है जहां पे गाइज हर Website Owner को Traffic लाने का चांस दिया जाता है। सो जल्दी से गाइज पूरा वीडियो देखिए, जो भी टिप्स मैं आप लोगों को बता रहा हूं उसे फॉलो करिए तो आप लोगों को बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। सो गाइज वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो देख सकते हैं how to get traffic in millions using Google Discover. तो गाइज जो सबसे पहली चीज़ है आप लोगों को ध्यान रखनी है वो ये है कि make sure to check Google Discover banned topics. अब Google Discover कुछ टॉपिक्स को बैन करता है, अगर आप लोग उस पर अपना आर्टिकल लिख रहे हैं तो गाइस कभी भी आप लोगों को वहां से Traffic नहीं मिलेगा। तो अगर आप लोगों को चेक करना है कि वो कौन से टॉपिक्स हैं जो कि Google Discover ने बैन किए हैं, तो आप लोगों को Google Discover लिख के सिंपली गूगल पे टाइप कर देना और गाइस जो पहली वेबसाइट आई जाएगी उस पर आप लोगों को विजिट करना है। और यहाँ पे आने के बाद गाइज आप लोग यहाँ से आके इसकी जो कंटेंट पॉलिसीज़ है उसे पढ़ सकते हैं, जहाँ पे साफ-साफ बताया गया है गाइज कुछ ऐसे टॉपिक्स के नाम यहाँ पे साफ-साफ दिए गए हैं जो कि गाइज यहाँ पे बैंड हैं। अगर आप लोग इन किसी भी टॉपिक्स पे काम कर रहे हैं, अपना पोस्ट लिख रहे हैं, तो आप लोग भूल जाइए कि आप लोगों को Google Discover से Traffic मिलेगा। तो अगर आप लोग इन टॉपिक्स पे काम कर रहे हैं तो इससे कोई भी फायदा आप लोगों का नहीं होने वाला। सो गाइज इन टॉपिक्स पे बिल्कुल भी काम मत करिएगा और आप लोग जरूर एक बार इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स को, कौन-कौन सी पॉलिसीज़ को आप लोगों को फॉलो करना है ताकि आप लोगों को Google Discover से Traffic मिल पाए। मैं आप लोगों को गाइस एक आइडिया सा दे रहा हूँ, आप लोग अच्छे से अगर इसे पढ़ते हैं और Google Discover को अच्छे से उसका जो भी चीज़ें हैं उसे फॉलो करते हैं तो बहुत ही अच्छा खासा Traffic आप लोगों को मिल सकता है। अब गाइस इसके बाद जो सेकंड चीज़ है वो है Google hates clickbait content. अगर आप लोग किसी भी तरीके से Google Discover में आने के लिए क्लिक बेटिंग का यूज़ कर रहे हैं तो आप लोगों को कभी भी Traffic यहाँ से नहीं देगा गूगल। इसने साफ-साफ यहाँ लिखा हुआ है, आप लोग अपना कंटेंट तो शेयर कर सकते हैं बट आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि वो नॉन क्लिकबेट फैशन में हो, मतलब कि आप लोगों को कभी भी क्लिकबेट नहीं करना है। अब जिन लोगों को क्लिकबेट का मतलब नहीं पता तो मैं बता दूं कि आप लोग टॉपिक ऐसा कोई चुन लेते हैं या आप लोग कोई इमेज ऐसा लिख देते हैं जिसमें गाइस कुछ लिखा कुछ और होता है और आप लोगों का कंटेंट कुछ और होता है।
जो कि यूजर्स को अपनी तरफ खींचता है। तो ऐसा कंटेंट आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब इसके बाद गाइस जो तीसरी चीज़ है वो है आप लोगों को मैनुअल एक्शन से बहुत ही बच के रहना है। अब मैनुअल एक्शंस क्या होते हैं गाइस, जब भी आप लोग Google Discover के किसी भी बैंड टॉपिक पे काम करते हैं और अगर आप लोग एक बार वार्निंग आने के बाद भी नहीं रुकते और काम करते रहते हैं तो ऐसे में क्या होता है, गूगल मैनुअली फिर आपके वेबसाइट को यहाँ पे चेक करेगा और उसे एक भी ऐसा टॉपिक मिल जाता है तो वो क्या करेगा, आपकी वेबसाइट को परमानेंटली बैन कर देगा Google Discover में आने से। तो ऐसे में गाइज आप लोग फिर कितनी भी कोशिश कर लें आप लोगों को वहां से Traffic नहीं मिलेगा और Google Discover में कभी भी आपकी वेबसाइट इनेबल नहीं हो पाएगी। तो मैनुअल एक्शन से दूर रहना और इसके बाद आप लोगों को कभी भी स्पॉन्सर्ड कंटेंट Google Discover में लाने की कोशिश नहीं करनी है, क्योंकि गाइज कभी भी Google Discover में स्पॉन्सर्ड कंटेंट आ भी नहीं पाएगा। तो वहां पे आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि स्पॉन्सर्ड कंटेंट वहां पे ना डालें। अब गाइस आप लोग सोचेंगे कि हम कैसे समझे कि हमारा कौन सा टॉपिक, कौन सा पोस्ट Google Discover में जाएगा या नहीं। तो ऐसे में गूगल मैं आप लोगों को बता दूंगा लास्ट में कि क्या आप लोगों को करना है। और इसके बाद आप लोगों को अगर इलेक्शन कंटेंट से रिलेटेड कोई भी आर्टिकल लिख रहे हैं तो मेक श्योर करिए कि वो अप टू डेट रहे हमेशा। अगर इलेक्शन कंटेंट आप लोग यूज चूज करते हैं और उसको अपडेट नहीं करते हैं तो आप लोगों का वो आर्टिकल Google Discover में अगर आ भी गया है तो बहुत जल्दी वहां से रिमूव कर दिया जाएगा। और इसके बाद गाइज आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि आप लोग कभी भी अपने वेबसाइट को ब्लॉक ना करें रोबोट टीएक्सटी के थ्रू, जैसा कि इसके फीड गाइडलाइंस में लिखा भी हुआ है कि आप लोगों को ब्लॉक नहीं करना है रोबोट, रोबोट डॉट टीएक्सटी के थ्रू। और इसके साथ साथ अगर आप लोग देखें तो आप लोगों को अपने वेबसाइट को उसी तरीके से अप, अप टू डेट रखना है जैसे आप लोग साइट मैप फाइल्स को सबमिट करके रखते हैं। तो गाइस ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को ज़रूर ध्यान देनी चाहिए अगर आप लोग Google Discover से Traffic लाने के बारे में सोच रहे हैं। और अगर आप लोग चाहते हैं गाइस इस पे मैं एक आप लोगों को अच्छा सा वीडियो बनाऊं Google Discover पे, जिसमें मैं आप लोगों को अपने एक आर्टिकल को वहां पे डाल के भी दिखाऊं, तो आप लोगों को क्या करना है गाइस, इस पूरे वीडियो को देखने के बाद इसे लाइक कर देना है। लाइक करने के साथ आप लोगों को कमेंट करना है Google Discover पार्ट टू। तो मैं आप लोगों को गाइस एक बहुत ही अच्छा प्रैक्टिकल वीडियो बना के दिखाऊंगा जिसमें आप लोगों को मैं बताऊंगा कि कैसे मैं आर्टिकल लिखता हूं ताकि मुझे Google Discover से Traffic मिल पाए। और इसके बाद गाइज अगर आप लोग सोच रहे हैं कि कैसे गूगल क्वालिफाई करता है किसी भी वेबसाइट को, तो देख सकते हैं ये ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाती है अगर आपकी वेबसाइट, आपका पोस्ट Google Discover में जाने के लिए, अगर वो गूगल के द्वारा इंडेक्स हुई है। और इसके बाद गाइस किसी भी तरीके का टैक्स, किसी भी तरीके का हैशटैग्स की ज़रूरत नहीं होती। गूगल खुद किसी भी वेबसाइट को Google Discover में डालना है या नहीं वो खुद चूज करता है। सो गाइज I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड मेक श्योर करिएगा कि आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे।